और नीतीश कुमार जी अहंकार से कहते हैं कि जीतन राम मांझी को हमने मुख्यमंत्री बनाने का काम किया। तो प्रधानमंत्री जी के पास गुलदस्ता लेकर के एयरपोर्ट पर आपको जाना पड़ता, तो आपने शर्मिंदगी से बचने के लिए जीतन राम मांझी जी को मुख्यमंत्री बनाने का काम किया था। कोई बिहार में आज तक कोई निर्लज मुख्यमंत्री नहीं हुआ, इन्होंने निर्लजता को भी पार कर दिया है नीतीश कुमार ने।
नमस्कार, मेरा नाम सदन जी है और आप देख रहे हैं ek news24 और हम इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय में मौजूद हैं और यहाँ पर राष्ट्रीय प्रवक्ता योगेंद्र पासवान के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जा रहा है। आइए सुनते हैं पहले योगेंद्र पासवान क्या कुछ कह रहे हैं।
जिस तरह से नीतीश कुमार जी ने न उम्र का ख्याल रखा और न संसदीय जीवन का ख्याल रखा। जीतन राम मांझी जी उम्र में भी बड़े हैं और संसदीय जीवन काल में भी वो बड़े हैं। 1980 में जीतन राम मांझी जी एमएलए बने थे और नीतीश कुमार जी 85 में बने थे, लेकिन इन्होंने मर्यादा का भी कोई ख्याल नहीं रखा। और नीतीश कुमार जी अहंकार से कहते हैं कि जीतन राम मांझी को हमने मुख्यमंत्री बनाने का काम किया। नीतीश कुमार जी, आपने जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री बना करके एहसान करने का काम नहीं किया। आप शर्मिंदगी से बचने के लिए, लज्जित होने से बचने के लिए, क्योंकि आपको सिर्फ 2 लोकसभा में सीट आया था 2014 में, तो प्रधानमंत्री जी के पास गुलदस्ता लेकर के एयरपोर्ट पर आपको जाना पड़ता, तो आपने शर्मिंदगी से बचने के लिए जीतन राम मांझी जी को मुख्यमंत्री बनाने का काम किया था, कोई एहसान नहीं किया था उन पर। यही नहीं, जिस तरह से नीतीश कुमार जी दलितों को अपमानित करते रहे हैं, उसी तरह से लालू यादव ने भी दलितों को अपमानित करने का काम किया है। आपके जेहन में होगा कि जब रमई राम को सोने का मुकुट मिलर हाई स्कूल के मैदान में दलितों के तरफ से दिया गया था, तो लालू यादव ने उनके सर पर से मुकुट उतरवाने का भी काम इन्हीं नकली समाजवादियों ने किया था। और मैं पूछना चाहता हूं, नीतीश कुमार जी के जो चाटुकार दलित मंत्री बैठे हुए हैं उनके साथ, तो वो भी, उनके पास तो राजनीतिक जमीन बची नहीं है, जमीन बेच करके नीतीश कुमार के साथ हैं, तो वैसे लोग भी सावधान हो जाएं। आगे आने वाला दिन में आप सबों का, नकली समाजवादियों का चुन चुन करके बिहार की जनता और दलित समाज हिसाब करेगी।
मित्रों, जिस तरह से नीतीश कुमार का अहंकार प्रदर्शित हो रहा है समाज के बीच में, तो नीतीश कुमार जी को जितना भी उनकी निंदा की जाए वह कम है। नीतीश कुमार जैसा बिहार में आज तक कोई निर्लज मुख्यमंत्री नहीं हुआ। इन्होंने निर्लजता को भी पार कर दिया है नीतीश कुमार ने। मित्रों, आज बिहार की जनता कराह रही है इनके शासन से। और आपको यह बता दें कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग भारत सरकार ने भी नीतीश कुमार ने जो जिस तरह से जीतन राम मांझी जी को अपमानित करने का काम किया है, इस पर संज्ञान लेने का काम किया है। विधानसभा के अध्यक्ष और बिहार के महामहिम राज्यपाल जी को इन पर कार्रवाई करने के लिए राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ने भी सिफारिश कर दी है। तो आज के अवसर पर जिस तरह से दलितों को, महादलित समाज को नीतीश कुमार जी ने प्रताड़ित करने का काम किया है, इस अपमान का बदला दलित समाज आगे आने वाला दिनों में नीतीश कुमार से लेने का काम करेगा। और जो 2024 और 25 में दलितों के हाथ में समय आने वाला है, उस समय बताने का काम करेगा। नीतीश कुमार जी को इस मोड़ पर छोड़ देगा और उनकी पार्टी जदयू को कि बिहार में मुंह दिखाने लायक जदयू और नीतीश कुमार नहीं रह जाएंगे।
आपने साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता योगेंद्र पासवान को सुना। इन्होंने कहा जीतन राम मांझी को लेकर कि नीतीश कुमार 1985 में विधायक बने और जीतन राम मांझी 1980 में बने विधायक, और वो उम्र में भी बड़े हैं, लेकिन मर्यादा का कोई ख्याल नहीं रखा और ये अहंकार से कहते हैं कि मुख्यमंत्री मैंने बनाया। इसी तरह के तमाम अपडेट के लिए आप बने रहिए ek news 24 पर। मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदनजी पटना।